हलो फ्रेंड्स वेलकम टू नव क्लासेश कैसे हो आप सब आज हम डिस्किस करेंगे एंटियनेट पेपर वन का जो सेकंड शिफ्ट हुआ था उसका अनालेसिस अगर आप मेरे चाने पर नू हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना और उसके साथ बल ऐकन को दबा देना ताकि आपको नॉटिफिकेशन तो मिलते रहें जैसे ही मैं नू आपके लिए वीडियो लेकर रहा हूँ फ्रेंड्स में अनेकैडमी में वेरिफाइद एडुकेटर हूँ आप अनेकैडमी के लर्निंग आपको डाउनलोड करके मुझे सर्च कर सकते हैं और वहां पर मेरे वीडियो सब ही देख सकते हैं अभी अभी मैंने जो फर्स शिफ्ट के क्वेश्ट थे उनका भी अनालेसि करूंगी जो एक-डो कोईश्टन है रीजनिंग वाले जो पता से लिए उनको मैं सॉल्व करके भी दिखा रही हूं ठीके तो आपका क्वेश्टन था बिल्कुल डिरेक्शन वाला थोड़ा थोड़ा तफ आया था प्लीज उसको देखना डिस्टेंस वाला क्वेश्टन मै लिंक मैंने है यहां पर यूट्यूब के कम्यूनिटी टैब में रे दिया है वहां से चेक किजिगा फ्रेंड से गुड़निव आपके लिए कि हम लोगों ने जे जे एरेफ बूस्टर करके एक गिल्ड बनाया है जिसमें इंडिया के बेस्ट टॉप एडुकेटर्स सब मिल कि पेपर वन और पेपर टू टीच कर रहे हैं तो हम सोच रहे कि एक भी पेपर टू ना चुटे तो इसलिए सभी एडुकेटर्स मिल कर टीच कर रहे हैं तो आप अने के अडवी पे जी एरेफ बूस्टर को फॉलो कर सकते हैं अब ही मैं दिखाती हूँ कि मेरे कौन-कौन से लर्नर्स ने क्या-क्या बताया तो यह तो है फिर्स्ट शिफ्ट वाले लर्नर बव्या सौमी और इन्होंने बताया जो रीजनिंग मैंने करवाया तो इसमें उसी में से आया तो डेफिनिटली उसमें एजी रहेगा सबको अ होना होल आर से बहुत ही एजी आया सेकंड शिफ्ट के अंदर और मेरे लर्नर्स का जो अच्छा गया है तो इट मीन सेकंड शिफ्ट अच्छा ही था एजी था ठीके आर से एजी था और दिए मॉडरेट था मतलब टफ नहीं था हम लोगों ने उसकी प्राक्टिस करी हुई इनका एजाम अच्छा गया एजी रहा और टीचिंग अप्रिटोड केस के अंदर आये थे फोर क्वेश्ट और रिसर्च के जादा क्वेश्ट आये थे और रीजिनिंग वाला जो पोशन है वो भी काफी आया था मतलब इधर भी यही रहा कि जो पैटन है बिल्कुल भी सेम इनका एक्जाम अच्छा गया जितनों से भी मेरी बात हुई है एक्जाम यह सेकेंड शिफ्ट वालों का अच्छा गया है में बात वही है कि अगर आपको क्रक्स पता है चीज का पता है कि इसमें क्या है क्या नहीं तो डेफिनेटली आप बैटर कर सकते हो सबसे बेस्ट कर में बात ये है डरना विल्कुल बीन आया है जहां हम ढ़ गए वहाँ पेपर छूट गया पेपर छोड़के बील्गुल नहीं आया है एक आते में अगर लगता है कि नहीं हो पा रहा तो उसमें आपको रिव्यू में मतलब कुछ ना कुछ करके आगे जाना है ये ने कि छू तो इसलिए आपको पता चल गया न यह प्रॉब्लम हो रही है तो अब नेक्स्ट वाले स्टूडेंट्स क्या गरेंगे जैसे ही आपको यह question दिख रहा है उसको mind में बिठाने के गोशिश करो keyword क्या लिखा है फिर question RC वेगरा जो भी देख रहे हो उसमें देखो question को mind में बिठाना ज़रूरी है नहीं तो आप लोग वही question थोड़ी देन में भूल जाते हो तो फिर यहां RC में जोड़ा time लग रहा है otherwise RC बहुत ही easy आया था बहुत ही easy उधर उधर paper one में DI easy आया इनका RC easy आया इनका जो DI था वो moderate level का था अगर उसकी person ने DI की अच्छे से practice करी थी तो उसने best दे दिया है ठीके जैसे कि यह learner मेंने जो बताये है यह learner मेंने crash course complete course और quiz वाले course में है ठीके तो जो quiz वाले course में हम लोगों ने इतने अच्छे से DI tough से tough वहाँ पर दिये थी तो उन से उनके practice हो गई और बाकी learners आपका exam है और मैंने 1-1 rupees वाले courses भी लिये है तो आप वो definitely कर सकते हो और अगर आपको अभी भी लग रहा है कैसे करना तो DI का मेरे free वाला course देखो जा कि आज review में डाल दिया है वो कर launch हो जाएगा DI वाला course So, अब जो first shift था analysis उसका मैंने सुवे morning में कर दिया था और मैंने key points यहां पर लिग दिया है और यही मैंने key points अनिके वे डाल दिया है और questions को solve कर कर दिखाया है क्योंकि आप उन questions को वहां से जरूर देखे क्योंकि जो reasoning आया था ना first shift में वो technical आया था तो मतलग उसमें सोचने वाला था तो इसलिए वो distance वाला question था, distance and speed वाला question था अच्छे से आप करी रहे है अच्छे से अच्छे से आप करी रहे हो अचीव कर लोगे so thank you so much नव क्लासे देखते रहे है Facebook पे जरूर लाइक कर लेना, group join कर सकते हो subscribe के साथ bell icon को दबा सकते हो यहां से अपने friends के साथ share कीजेगा video को thank you have a nice time